नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। Maharashtra में राष्ट्रपति शासन लग गया। इसके साथ ही एक तरह से कह सकते हैं कि जिन मतदाताओं ने ये सोच के वोट दिया था कि लोकतांत्रिक सरकार बनेगी, उनके साथ धोखा हुआ। धोखा हुआ किन वजहों से? महत्वाकांक्षाओं की वजह से। दो दलों का, दो दलों की महत्वाकांक्षा टकरा रही थी, उसके बाद कई दलों की महत्वाकांक्षा टकराने लगी और उसकी परिणति राष्ट्रपति शासन के रूप में हुई। आ, फौरी तौर पे देखेंगे तो ऐसा लगेगा जैसे कि BJP के इशारे पे आ, बहुत सारी चीज़ें की गई और जिन पार्टियों को ज़्यादा समय मिलना चाहिए था उनको नहीं मिला। लेकिन एक सवाल, आ, इन, इन बातों को छोड़ भी दे तो एक सवाल तो ज़रूर उसका जवाब चाहिए कि आखिरकार क्या वजह है कि BJP को मौका मिला, शिवसेना को मौका मिला, एनसीपी को मौका मिला और कांग्रेस को क्यों नहीं मौका मिला? सिर्फ इसलिए कि उसके पास चौवालीस विधायक हैं। क्या कहता है संविधान इस संबंध में? आखिरकार जब तीन दलों को दिया गया मौका तो कांग्रेस को भी मिलना चाहिए था और कांग्रेस भी इस सवाल को उठा रही है। कांग्रेस के मुख्य प्रवक्ता जो रणदीप सुरजेवाला हैं, उन्होंने कहा कि कांग्रेस के साथ सरासर धोखा किया गया है। यदि इन तीन दलों को बुला करके मौका दिया गया तो फिर कांग्रेस को भी मौका देना चाहिए। हो सकता है कि कांग्रेस जो है अन्यों के सहयोग से अपना बहुमत साबित कर देती। तो दरअसल यहाँ पे जो है ना, जो राज्यपाल को अधिकार मिला हुआ है संविधान से, वो बहुत ज़्यादा विस्तृत है और उसका बहुत ज़्यादा विवेकाधिकार का इस्तेमाल करने की गुंजाइश है वहाँ पे। उसे राज्यपाल को ये लग, यदि लग रहा है कि हमें इन्हीं तीन दलों को देना चाहिए और कांग्रेस के पास तो वैसे ही चौवालीस विधायक है और नहीं देना चाहिए, तो इसको बेशक आप कोर्ट में चैलेंज करते रहिए, लेकिन वैसे चैलेंज नहीं कर पाएंगे क्योंकि आप जो गए थे एनसीपी के साथ गठबंधन करके चुनाव लड़े थे और एनसीपी उसमें बड़ा दल बन करके उभरा और एनसीपी को राज्यपाल ने मौका दिया, तो फिर आप ये नहीं कह सकते कि हमें क्यों नहीं मौका दिया। ये तर्क दिया जा रहा, मैं मेरा तर्क नहीं, ये तर्क दिया जा रहा कि एनसीपी और कांग्रेस तो साथ ही में चुनाव लड़े थे, ठीक वैसे ही जैसे कि BJP और शिवसेना साथ में चुनाव लड़ी थी, लेकिन जब BJP और शिवसेना अलग अलग हो गई तो दोनों को अलग अलग मौका मिला। तो कांग्रेस के दावे को या कांग्रेस के तर्कों को हम एकदम से नहीं नकार सकते। कांग्रेस की बात में दम है। ठीक है, हम चुनाव एक साथ लड़े थे, एनसीपी को आपने मौका दिया महज चौबीस घंटे का, तो उतना ही हमें भी मौका दे दिए होते, हम मना कर देते। यदि हम बहुमत साबित करने की स्थिति में नहीं होते तो हम मना कर देते। तो ऐसे में ये सवाल तो उभरता ही है कि तीन दलों को आपने यदि मौका दिया, चौबीस चौबीस, एक को अड़तालीस घंटे का, दो को चौबीस चौबीस घंटे का, तो फिर कांग्रेस भी जो है मौका मिलना चाहिए था। अब कांग्रेस तो शिकायत करेगी ही करेगी। ये बात अलग है कि चूंकि शिवसेना सुप्रीम कोर्ट में जा चुकी है तो एनसीपी और कांग्रेस जाए या ना जाए, हालांकि एनसीपी भी कह रही है कि हम भी सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। और अब जो है उसका एक याचिका दाखिल कर चुकी है, रजिस्ट्री का इंतजार हो रहा था कि शायद सीजेआई के यहाँ से कोई मैसेज आएगा तो आज ही सुनवाई हो जाएगी, लेकिन खबर है कि सीजेआई के यहाँ से कोई मैसेज नहीं आया, इसलिए अब सुनवाई इसकी टल गई है। देखते हैं कि कल सुनवाई होती है कि इस पर नहीं होती है। और हो सकता है कि फिर जो है राष्ट्रपति शासन लगने के बाद जो एक और याचिका डालनी पड़े शिवसेना को, और वहाँ से उसको क्या रिलीफ मिलता है। बहरहाल ये कांग्रेस सवाल उठा रही है कि सबको आपने मौका दिया, कांग्रेस को क्यों नहीं मौका दिया। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर। Thank you.
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।